हेलो फ्रिंस इजी टू कुक में आपका स्वागत है इस पर हम बनाने जा रहे हैं बटर गालिक मश्रूम्स जी हाँ यह बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है लेकिन खाने में तो यह बहुत ज्यादा स्वाधिश्ट है आप इसे आज स्टार्टर या फिर साइड डिश ले स हैं तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं इस खेले इंड्रीडियंट्स यहां पर ने 200 ग्राम मश्रूम को साफ करके काटके रखा है साथ हम ले एक चमछ लसन याने की गालिक थोड़ा सा स्प्रिंग अनियन का वाइट पोर्शन यह ग्रीन पोर्शन ग्रीन पोर्शन ग्र और इसे हम मेल्ट होने के लिए छोड़ देंगे यह देखे जब यह बटर थोड़ा सा पिखल जाएगा तो इसमें आप डालते हैं यह कटा हुआ मश्रूम यह देखे इस तरह से जैसा ही मैंने आपको पहले ही बताया है मैंने 200 ग्राम का पैकेट मश्रूम का इस्तिमाल किय इसे मैंने इस तरह से काट भी दिया था तो बस यह सारे मश्रूम को डाल के आपको इसे हलका सा फ्राय करना है जब तक कि मश्रूम से सारा पानी निकल जाए यहाँ पर मैं आपको एक बात बोल दूँ कि मश्रूम काफी स्यादा पानी चोड़ती है इसलिए इस वक्त आप इसमें नमक ना डालें क्योंकि इसकी जो क्वांटिटी है वो बहुत कम हो जाएगी तो इसे हम ढख के दो मिनट के लिए छोड़ देंगे यह देखे मैं आपको दिखा रहे हो यहाँ पर मश्रूम ने कितना जादा पानी चोड़ा हुआ है तो जब तर पानी पूरी तरह से इसे मश्रूम से ना निकल जाए आप इसे पकाते रहें यह देखें यहाँ पर यह पानी लगभग अब निकल गया है तो मैं इसे एक साइट कड़ दे रही हूं कड़ाई के आप चाहे तो आप इसे प्लेट में भी निकाल सकते हैं लेकि मैं एक बार में ही इसे कड़ाई प हुआ है इसके साथ ही मैं यह आप डाल जूए एक चमच गालिक अब इन दोनों इंग्रीजियंट्स को आप बटर में हलका सा फ्राई कर लें अब इसमें आप डाले यह जो वाइट पोशन था स्प्रिंग अनियंस का उसे हम आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसे भी आप बट और चीजों को एक साथ ही बना रही हूँ मश्रूम से जो बचा हुआ पानी है वो भी निकल रहा है और इस तरफ यह कुक भी हो रहा है अब इसमें आप डाल दे यह जो ग्रीन पोशन था स्प्रिंग अनियंस का और इसे भी आप एक मिनिट तक फ्राई कर लें यह देखिए इस तरह से आपको इसे जादा फ्राई नहीं करना है क्योंकि हम पूरी तरह से इसे जो फ्राई है वो मश्रूम के साथ ही करेंगे तो बस एक मिनिट हो चुका है सारी इंग्रीडियंट्स हलका सा फ्राई हो गया है तो अब मश्रूम को आप इन सारी इंग्रीडियंट्स के स आप अच्छी तरह से मिला लें और इसे आपको तकतर फ्राइ करना है जब तक कि मश्रूम का कलर थोड़ा सा ब्रावनिश ना हो जाए इसे मैं मीडियम आज पे ही बना रहे हूँ अब इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुचा नमक और इसे आप अच्छी तरह से मिला लें यह देखें इस तरह से बस हमने इसमें नमक डाल दिया है गैस का जो फ्लेम है वो थोड़ा सा मीडियम हाई पे आप रखें यहाँ पे यह देखें मश्रूम अब पक किया है अच्छी तरह से थोड़ा सा कलर चेंज भी आ गया है इसमें तो आखरी में मैं इसमें डालूंगी यह ओरेगानो यह आसानी से मार्केट में मिल जाता है यह ओफ्षिनल है लेकिन इससे टेस्ट बहुत जादा अच्छा आता है तो मैं रेकमेंड करूंगी कि आप इसे डाले अगर आपको औरेगानो का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आपका बटर गालिक मश्रूम अब बिल्कुल तयार है यह बहुत ही ज्यादा आसान सी रेसिपी तो इसे बस एक प्लेट में निकाल दे थोड़े से स्प्रिंग अनियंस के साथ आप इसे गानिश कर ले और इसे आप करमा करम ही इस तरह से परोसे जैसा मैंने आपको पहले इसे आप ऐसा स्टार्टर ले सकते हैं आप चाहे तो आप इसे साइट डिश में भी ले सकते हैं यह खाने में बहुत ही ज्यादा स्वादिश्ट होता है तो अगर आज आपको यह रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज मेरी चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कर बिल आइकन प्रेस करना लाइए